हेलो एवरीवन, आज है 25 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Trident लिमिटेड के बारे में। देखिए, टेक्सटाइल सेक्टर की एक दमदार कंपनी है ज़रूर, लेकिन हाल फिलहाल में काफ़ी बड़ी गिरावट से गुजर रहा है। 60 से पैंसठ प्रतिशत तक ये टूट चुका है, तीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है, हर रोज ये गिरता जा रहा है। तो बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि भैया गिरावट कहीं पर रुक भी रही है कि नहीं, या ये और ज़्यादा नीचे की तरफ जा सकता है। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीस रुपये का शेयर है Trident का। कल भी हमें एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। एक महीने में अगर आप देखो तो चौंतीस रुपये तक पहुंचा था, हालांकि एक झटके में पहुंचा था ये। उसके बाद धीरे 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 करके के जा रहा है ये नीचे। एक महीने का लो बना चुका है। एक साल में अगर हम देखें तो पिछले एक साल में अड़तीस परसेंट तक टूट चुका है और एक साल का सबसे बड़ा लो अभी बना है। हर रोज एक नया लो बन रहा है यहाँ पर। फिफ्टी सिक्स रुपीज का था ये। अगर तेजी भी आती है तो शॉर्ट टर्म की टेम्पररी तेजी होती है, फिर नीचे गिरता है, फिर तेजी आती है टेम्पररी, फिर नीचे गिरता है। मतलब जितनी तेजी नहीं आती उससे ज़्यादा की गिरावट आती है, और जो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी अभी नजर आ रही है। अड़तीस परसेंट तक टूट चुका है पिछले एक साल में। तीन साल में अगर आप देखोगे तब हाँ, तब आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी चार सौ परसेंट की, क्योंकि ये एक पैनी स्टॉक था, तीन रुपए का शेयर था। काफी अच्छा परफॉर्म किया था इसने, क्वार्टरली दो सौ करोड़ का प्रॉफिट कर रहा था, तो भैया भागता चला गया, भागता चला गया, भागता चला गया, अड़सठ पे चला गया। और देखो रीजन भी था यहाँ पर जाने का, क्योंकि देखो हुआ क्या था ना कि कोविड के दौरान ना, जब कोविड खुलना शुरू हुआ धीरे धीरे, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में एक बड़ा स्कोप नजर आया, क्योंकि चाइना की इकोनॉमी बंद हो चुकी थी, बांग्लादेश भी सफर कर रहा था, और ऐसे में जो ऑर्डर्स थे वो इंडिया में ज़्यादातर आ रहे थे उसके, जिसकी वजह से फ़ायदा इनको भी मिला। हालांकि और भी सेक्टर्स है, जैसे कि स्टील सेक्टर की हम बात करें, कमोडिटीज़ को भी फ़ायदा हुआ यहाँ पर, और शेयर भागते चले गए यहाँ पर। अभी वो डिमांड श्रिंक हो रही है क्योंकि बाकी इकोनॉमी खुल रही है, चाइना खुल रहा है भैया, जाहिर सी बात है। और अगर आप देखो तो ये अड़सठ तक जाने के बाद हर रोज़ गिर रहा है नीचे, हर रोज़ लग रहा है कि एक नया बॉटम ये बना सकता है। और अभी भी अगर आप देखो तो एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी आराम से नजर आ रही है यहाँ पर। कंपनी देखा जाए तो मिड कैप शेयर है ये, पंद्रह हजार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो छब्बीस लाख का है, कम क्वांटिटी में अभी शेयर ट्रेड हो रहे हैं। हालांकि लास्ट क्वार्टर में इंप्रूवमेंट दिखाया था इसने, एक हज़ार छः सौ चालीस करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा, जो इससे पहले एक हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ था, मतलब चौदह से पंद्रह परसेंट का ग्रोथ रेवेन्यू में, और प्रॉफिट में दो सौ पचासी परसेंट का ग्रोथ था। एक सौ पैंतालीस करोड़ का मुनाफा रहा, जो पहले सैंतीस करोड़ का था इससे पहले के क्वार्टर में। लेकिन पिछले साल ये कंपनी दो हज़ार करोड़ का रेवेन्यू कर रही थी और प्रॉफिट कर रही थी दो सौ करोड़ से भी ज़्यादा का, तो उसके मुकाबले कम है।
पिछले साल के मुकाबले कम हो रहा है, लेकिन पिछले क्वार्टर सितंबर से परफॉर्मेंस अच्छा हुआ है, जो कि अच्छी बात है। बीच बीच में ये कंपनी दिक्कतों में भी आई थी, कुछ दिनों के लिए इनके प्लांट्स तक बंद करने पड़े थे क्योंकि गांव वाले भैया प्रोटेस्ट कर रहे थे इनके खिलाफ, क्योंकि पानी का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा था और जिसके खिलाफ कई सारे प्रोटेस्ट भी हुए थे इसको लेकर, पानी के कंजम्पशन को लेकर गांव वालों ने प्रोटेस्ट किए थे और कुछ दिनों के लिए प्लांट्स बंद करने पड़े थे इनके। हालांकि अभी मामला सुलझ चुका है, लेकिन फिर भी अभी भी डिमांड में थोड़ी सी श्रिंक आई है। हालांकि प्रमोटर के पास अच्छी खासी क्वांटिटी है यहाँ पर Trident में, उसको लेकर भी बात करेंगे। और डिविडेंड की जहाँ तक बात करें तो पिछले साल पे ज़रूर किया था, उसके बारे में भी हम बात करेंगे आगे, लेकिन वॉल्यूम कम हो चुके हैं, बहुत कम क्वांटिटी में अभी शेयर ट्रेड हो रहे हैं। According to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। मेरी क्या रिकमेंडेशन है वो भी मैं शेयर करूंगा, कहां पर खरीदारी के मौके बन रहे हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अगर देखा जाए Trident में तो कंपनी का जो डिविडेंड था वो पिछले साल इसने 36 पैसे का पे किया था। इससे पहले 2021 में जब शेयर अच्छे प्राइस पर ट्रेड कर रहा था दो बार पे किया था, दो बार, पहले 36 पैसा, दूसरी बार भी 36 पैसा। 2020 में 18 पैसा था ये। यहां पर नजर करेंगे तो रेवेन्यू में बहुत बड़ा जंप आया था 2022 में। जो रेवेन्यू पहले 4500 करोड़ में सिमट जाते थे वो 7000 करोड़ तक चले गए और यही वजह भी थी कि शेयर में भी आपको वैसा जंप देखने को मिला। अभी अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू जो है वो ऑलमोस्ट इतने ही रहेंगे 2023 में भी। जहां तक बात है प्रॉफिट की तो प्रॉफिट कम हो रहे हैं। जो प्रॉफिट पहले 300 करोड़ 350 करोड़ का देखने को मिल रहा था, बाद में वो सीधा 833 करोड़ चला गया। तो शेयर प्राइस भी हमने उस तरीके से ऊपर जाती देखी, लेकिन अभी क्या हो रहा है, प्रॉफिट श्रिंक हो रहा है। लेकिन उम्मीद करूंगा कि आगे प्रॉफिट में दोबारा से तेजी देखने को मिले। Trident का पी रेशियो 18 का है, जो कि सस्ता है और यही वजह है कि 100% एनालिस्ट अभी भी यहां पर बाइंग की बात कर रहे हैं। होल्डिंग को लेकर देखें शेयर होल्डिंग में तो 72.94% की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, 0.94% है म्यूचुअल फंड्स के पास, डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है, 2.36% है एफआईएल्स के पास। तो देखा जाए तो प्रमोटर के पास बहुत सारी होल्डिंग है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन बड़े फंड हाउस यहाँ पर एंटर नहीं कर रहे हैं और ये थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है कि बड़े फंड हाउस भरोसा नहीं कर रहे हैं। हालांकि थोड़ी सी क्वांटिटी म्यूचुअल फंड ने खरीदी है, डोमेस्टिक वाले पहले थे भी नहीं। एफआईएस ने बिकवाली करी है, 3.13% की जो होल्डिंग थी वो घट चुकी है, जबकि म्यूचुअल फंड की थोड़ी सी एंट्री देखने को मिली है। रिटेल के पास ज़्यादा क्वांटिटी है 18.23%। ठीक है, कंपनी की वेबसाइट है ये। जनरली इनका जब जो ज़्यादातर बिजनेस आता है वो होम टेक्सटाइल से आता है, paper and stationery, yarn, chemical, यहाँ से बिजनेस है लेकिन कम है, लेकिन जो जो बड़ा पैसा आता है वो यहीं से आता है। Trident की अगर आप बात करो तो भैया होम टेक्सटाइल में काफ़ी बड़ा नाम है इनका, इनके खुद के शोरूम्स हैं, इसके अलावा ऑनलाइन में भी इनकी प्रेजेंस है, खुद की वेबसाइट्स भी है और बाकी मार्केट प्लेस पर भी है। इसके अलावा देखा जाए तो छोटी मोटी हैंडलूम की दुकानों में भी Trident का प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा, सामान आपको इनके मिल जाएंगे।
कंपनी अच्छी है, प्रोडक्ट भी इनकी काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है और जिस तरीके से शेयर प्राइस में अभी गिरावट देखने को मिल रही है, ग्राफ अगर मैं देखूँ तो लगातार डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी का है और शायद मैं मान रहा हूँ कि थोड़ा सा और नीचे की तरफ जा सकता है। टेम्पररी हो सकता है कि आपको एक बाउंस देखने को मिल जाए, लेकिन वापस नीचे की तरफ जाएगा। Trident को लेकर मैं कहूँगा कि खरीदारी करें तो देखो बने रहो यहाँ पर, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, जिस तरीके का मार्केट कंडीशन है, जिस तरीके का मार्केट सिनारियो है, उसको देखकर लग रहा है कि पच्चीस रुपये के लेवल तक अगर जाता है तो शायद खरीदारी के मौके बन सकते हैं। थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए, पच्चीस रुपये के लेवल का वेट करना चाहिए, वहाँ पर जाता है तो मौके बनेंगे। क्योंकि देखो मुझे लगता है कि अभी भी मार्केट में थोड़ी सी डिमांड में श्रिंक आएगा आने वाले दौर में, क्योंकि जिस तरीके से सिचुएशन है, एटलीस्ट ये एक महीना मैं मानता हूँ कि थोड़ा सा ऊपर नीचे रहेगा, उसके बाद आपको एक बड़ा डिमांड आएगा अप्रैल में। अप्रैल से मैं मानता हूँ कि एक करेक्शन की तरफ, मतलब एक तेज़ी की तरफ बाजार जाता नजर आएगा, लेकिन अभी जो मार्च का भी पीरियड है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे रहेगा। और ऐसे में अगर थोड़ी सी गिरावट आती है यहाँ पर और गिरावट आती है, पच्चीस रुपये के आसपास शेयर मिलता है, तो आपको वहाँ पर मौके ढूंढने चाहिए। एक और कंपनी है टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई और मुकेश अंबानी का मालिकाना हक है उनका, और वो है आलोक इंडस्ट्रीज। भयंकर तरीके से गिर रहा था ये, अब वापस तीन दिनों में भैया हर रोज पाँच परसेंट के अपर सर्किट लगा रहा है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आलोक इंडस्ट्रीज को इवैल्यूएट करूं, दोबारा इसके ऊपर वीडियो बनाऊं कि खरीदारी के मौके बनेंगे तो कहां पर बनेंगे, तो कमेंट में आलोक इंडस्ट्रीज जरूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Trident लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.